नमस्कार मित्रों, आपका doctor Alok Chantia AIRO-NDF channel पर स्वागत है। कभी आपने सोचा कि ये क्यों कहते हैं या देवी सर्वभूतेषु मनुष्य रूपेण संस्थिताम नमस्तत्सई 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 नमो नमः। आखिर मनुष्य कौन है और देवी? या फिर हम कहते हैं या देवी सर्वभूतेषु क्षुधा रूपेण संस्थिताम नमस्तत्सई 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु बुद्धि रूपेण संस्थिताम नमस्तत्सई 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 नमो नमः। नवरात्र के शारदीय नवरात्र पर आपको यह सोचना ज़रूर चाहिए, इसलिए मैं यह छोटा सा वीडियो बना रहा हूँ, बहुत छोटा सा। नंबर एक, हम जिस भी नवरात्र को मना रहे हैं ऐसा नहीं है वह वर्ष में चार बार आता है, हर तीन महीने बाद एक नवरात्र आती है, लेकिन शारदीय नवरात्र और चैत्र नवरात्र का अपना महत्व है। जब भी मौसम संक्रमण की स्थिति में होता है तो हमने नवरात्र का प्राविधान किया है, क्योंकि शरीर भी उस पर्यावरण के हिसाब से परिवर्तन के दौर में होता है और ऐसे समय में हमने उन चीज़ों को अपने शरीर में रखने लेने का प्राविधान किया है जिससे अम्ल और क्षार का संतुलन बना रहे, चाहे वो मखाना हो, आलू हो, मूंगफली हो, चाहे साबूदाना हो, सभी हमारे शरीर में अम्ल क्षार का नियंत्रण करते हैं। आलू में मैग्नीशियम बहुत होता है, पढ़कर देखिएगा कि आलू क्यों खाते हैं। मूंगफली खाने से एसिडिटी कम होती है, मखाना खाने से जितने मिनरल्स हैं सब मिल जाते हैं। तो हमारा जो धर्म है जिसमें जो कर्मकांड बताया वो तो वैज्ञानिक है ही है, लेकिन नवरात्र को नौ दिन के रूप में भी मनाने का प्रयोजन सिर्फ इसलिए है कि हमारा जन्म नौ महीने में होता है और इसके अतिरिक्त जो हमारा शरीर है, जो मृत्यु और जन्म के बीच का शरीर है, वह जिन चक्रों से होकर निकलता है, आपने पढ़ा होगा स्वाधिष्ठान चक्र, मूलाधार चक्र, और ऐसे चक्र आगे बढ़ते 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 फिर अंत में सहस्त्रार चक्र। इन चक्रों का तात्पर्य ही ये है कि हम अपने शरीर में उस ऊर्जा का संचयन करके ऊर्ध्व गति की ओर बढ़ें। हर दिन का, चाहे वो शैलपुत्री से लेकर सिद्धदात्री देवी तक की जो पूजा आप नौ दिन करते हैं, वह सिर्फ आपके शरीर में ऊर्जा का संचयन और ऊर्जा को एकाग्र दिशा में ले जाने का एक केवल प्रयोजन है, विधि है जो वैज्ञानिक है। और इसी को सरल भाषा में आपने सुना होगा कि चंद्र नाड़ी और सूर्य नाड़ी के घर्षण से जो एक अन्य नाड़ी पैदा होती जिसे आप सुषुम्ना नाड़ी कहते हैं, पिंगला और इडा के घर्षण से जो सुषुम्ना नाड़ी पैदा होती है, उसको आप अपने क्रिया योग से स्वधा मूलाधार चक्र से लेकर सहस्त्रधार तक, जहाँ हजारों कमल खेल जाते हैं और वो वर्षा करते लगते हैं, वहाँ पर आप ऊर्जा की उच्च शक्ति पर खड़े होते हैं। जब नवरात्र के इस अर्थ को आप समझ पाएंगे, तब आप समझ पाएंगे कि कर्म कांड कितना न्यूनतम होना चाहिए, उससे ज़्यादा अपने अंदर उस ऊर्जा को महसूस करना है। और ऊर्जा को महसूस करके ही आप कोई कार्य कर पाते हैं। अगर आपको अपने अंदर ऊर्जा नहीं महसूस हो रही तो आप चल भी नहीं पाते हैं, आप खाना भी नहीं खा पाते हैं। लेकिन अगर आपके अंदर ऊर्जा महसूस हो रही तो आप नृत्य भी कर डालते हैं, आप दौड़ भी लेते हैं। सारा खेल, सारी बातें ऊर्जा की हैं। चूँकि बर्नार्ड बुसांके द्वारा इस बात को लॉजिक के रूप में, लॉजिक और morphological morphology of knowledge, logic और मार्फोलॉजी ऑफ नॉलेज एक बड़ी बेहतरीन उन्होंने किताब लिखी है। मैं चाहता हूँ आप उसको पढ़ें और उसमें देखें कि उन्होंने माना है कि जो भारत देश है वहाँ पर जो प्रतीक के आधार पर सब कुछ होता है, वो प्रतीक दकियानूसी विचारधारा नहीं है, बल्कि वो वैज्ञानिक है। उसको हमें समझने की आवश्यकता है। जो लोग विज्ञान का विद्यार्थी जिन्होंने मेंडलीफ की आवर्त सारणी पढ़ रखा है, वो जानते हैं कि जब आप सी ए लिखें तो आप जान जाते हैं कि ये कैल्शियम है। जब आप एफ लिखते हैं तो आप जान जाते हैं आयरन है। क्यों? क्योंकि आपने उस प्रतीक के पीछे देखने का ज्ञान प्राप्त कर लिया है। इसी तरह से जो सोशल साइंस के लोग हैं वो जानते हैं कि अगर कोई त्रिभुज बना है और त्रिभुज बीच से काट दिया गया है तो उसका मतलब है कि यह किसी लड़के की बात कर रही जा रही है जो मृत्यु को प्राप्त हो गया है। अगर एक गोला बना दिया गया है और उसे काट दिया गया तो एक लड़की की बात हो रही है जिसकी मृत्यु हो गई है। अगर एक गोला बनाकर ऊपर तीर बना दिया गया तो लड़का है, अगर गोला बना के नीचे धन बना दिया गया तो लड़की है। लेकिन ये प्रतीक आप कब समझ पाए? जब आपने उसका अध्ययन किया है। इसलिए जिन लोगों को भी ऐसा लगता है कि सनातन धर्म में जो प्रतीक के माध्यम से हम देवी की पूजा करते हैं, जो उनका आकार दिखाया गया है, वो सब एक ढकोसला है। वो चूंकि हमारी अज्ञानता है, हम नहीं जानते हैं उसको, और उस अज्ञानता के कारण हम एक सतही भाषा में उसे एक केवल घोर कर्मकांड समझ सकते हैं। इसीलिए बर्नार्ड बुसांके की उस किताब को मैं जो लॉजिक और मार्फोलॉजी ऑफ नॉलेज की जो मैं बात कर रहा हूँ, इसीलिए कि आपको उस प्रतीक को समझना होगा कि ये सारे प्रतीक क्यों बने, देवी के इतने हाथ क्यों बने, आखिर देवी को शेर पर ही क्यों दिखाया गया, गणेश जी को चूहे पर क्यों दिखाया गया, उसके पीछे अर्थ क्या है? जहाँ देवी को शक्ति के रूप में कहा गया है। अब शक्ति कहाँ से आएगी? जब भी आप इस बात को समझ पाएँगे, वैसे तो साधारण तरीके से समझाने के लिए कहा गया कि अगर शक्ति को हटा दिया जाए शिव से तो शव हो जाता है। और ये बात सच है कि अगर किसी में ऊर्जा नहीं रह जाती है तभी तो वो मृत कहलाता है। ऊर्जा की शून्यता ही मृतक होने का प्रमाण है। इसलिए शक्ति बहुत आवश्यक है और वह शक्ति हमेशा महिला से प्राप्त होती है, क्योंकि अकेला खड़ा पुरुष कभी संतानोत्पत्ति नहीं कर सकता है, महिला कर सकती है। महिला के अंदर पैदा होने की स्थिति से ही मातृत्व का गुण होता है, इसीलिए एक छोटी सी बिटिया माँ कहलाती है, लेकिन एक छोटा लड़का देवता नहीं कहलाता है। आपको उन प्रतीकों को समझना होगा, आपको यह समझना होगा कि अगर महिला के पास शक्ति का वह स्रोत न होता तो गर्भ जैसी जगह पर जो मांस के पिंड से ही तो बना है, कोशिकाओं से ही तो बना है, लेकिन उसमें वह ऊर्जा होती है, वह ऊर्जा संचयन होता है कि वह दो जनन द्रव्यों को, अंडाणु और शुक्राणु को मिलाकर उसमें जीवन पैदा कर देता है। नहीं तो एक पाँच दिन बाद मर जाता है और एक अट्ठाईस दिन बाद मर जाती है। अंडे की उम्र अट्ठाईस दिन, परिपक्व होने के बाद शुक्राणु पाँच दिन तक केवल जीवित रहता है। लेकिन जब यही मिल जाते हैं तो एक ऐसे जीवन का निर्माण होता है जिसमें आप ये बता ही नहीं सकते कि अब ये ऊर्जा कब तक चलेगी, और जब तक ऊर्जा तब तक जीवन। जब आप जीवन के इस सार को, ऊर्जा के इस सार को समझ पाएँगे, तब आप समझ पाएँगे कि जीवन में ये नवरात्र का महत्व क्या है। देवी के चौरा, चौरा का मतलब योनि, जिसकी पूजा, जिसका एक तांत्रिक महत्व बताया जाता है। अगर आप कभी आसाम के कामाख्या देवी जाएँ तो वहाँ पर जून के महीने में एक पूजा होती है, जहाँ पर उनकी योनि से बताया जाता है रक्तस्राव होता है और तंत्र में उसका बड़ा महत्व है। लेकिन मैं वहाँ पर नहीं जा रहा, मैं सिर्फ ये चाहता हूँ कि आप ये जानें, विज्ञान में जानें कि अगर किसी को संतानोत्पत्ति नहीं हो रही है तो अगर वह जायफल का पानी रोज पिए तो उसको संतानोत्पत्ति हो सकती है। अगर पति पत्नी दोनों लौंग को चूसें लगातार तीन महीने तक, तो अगर उन्हें बच्चे नहीं पैदा हो रहे तो बच्चे होने की संभावना बढ़ जाती है। गुड़हल का फूल, उसके जो नीचे का डंडी वाला पोर्शन है उसका बीज निकाल कर उसको पीस कर खाने से संतानोत्पत्ति होती है। ये कोई पोंगा पंडित बात नहीं है, it is all well identified.
and well proved facts. तो उनके ऊपर जो कुछ भी चढ़ाया जा रहा है वह ऐसे तो हो नहीं सकता था, इसलिए प्रतीक के रूप में सब कुछ बताया गया। हमारे यहाँ प्रतीकों का महत्व बहुत था कि दूर से ही सिंदूर लगा देखकर कोई भी यह जान जाए। सिंदूर लगाना सिर्फ विवाहित होने की निशानी नहीं थी, बल्कि एक इस बात की भी निशानी थी कि socially a women is sexually active. अब किसी को कुछ नहीं बताना है, केवल सिंदूर ये बता देगा कि अब इसके साथ एक ऐसा पार्टनर है जो इसके साथ संतानोत्पत्ति करने के लिए जुड़ चुका है वैध रूप से, इसलिए वह प्रतीक था। लेकिन विज्ञान और समय आधुनिकता के साथ साथ अब इसकी आवश्यकता नहीं रह गई, या अभी भी है। इसके अतिरिक्त आप जिस प्रतीक की बात करते हैं, उन्होंने कहा वो देखो सुनीता की मम्मी जा रही हैं। ये उस समय की बात है जब परंपरागत समाज थे, जहाँ पर सब Aadhaar card, PAN card, ration card नहीं हुआ करते थे। केवल सुनीता की मम्मी कहने से पूरा गांव ये जानता था कि ये जो लड़की है ये सुनीता की बेटी है और जो सुनीता है वो इसकी माँ है। और बार बार ये रिपीटिशन उसको सोशलाइज करते थे। या ये सुमित की दुल्हन है, आपने परंपरागत समाज में बहुत सुना होगा। तो ये जो प्रतीक होते थे ये किसी भी व्यक्ति की सामाजिकता को स्थापित करते थे। उसी तरह से दुरूहता ही, हम जब तक विज्ञान को नहीं समझेंगे हम हिंदू धर्म को नहीं समझ पाएंगे। और मैं बार बार अपने हर वीडियो में कहता हूँ, हिंदू धर्म का मतलब है विज्ञान। इसीलिए धर्म को रिलीजन के साथ नहीं जोड़ पाए अंग्रेज। वो रिलीजन था जहाँ पर एक किताब है, एक उसके पैगंबर है। हमारे यहाँ ना एक पैगंबर है ना एक किताब है, एक विज्ञान का पूरा कोश है। पुराण, उपनिषद, ब्राह्मण, आरण्यक, वेद, और इन सब में जितनी बातें लिखी हैं उनको प्रतीकों के आधार पर इसीलिए बताया गया कि हम उस बात को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के घर घर तक पहुंचाने के लिए प्रतीकों का प्रयोग करते थे और सरल तरीके से वो पहुंच जाते थे, जिसके कारण हम यह समझ सके कि हम ये नहीं बता पाते, लेकिन हमने उसका अनुसरण करके उन बातों को अपनाया और उससे जीवन अच्छा था। चाहे वो खान पान हो, चाहे वो प्रातःकाल उठना हो। हमारे के यहाँ जल्दी सोना, ब्रह्म मुहूर्त में उठना इसीलिए कहा गया था क्योंकि ब्रह्म मुहूर्त में ही शरीर में वह एंजाइम बनता है जिससे सबसे ज़्यादा हार्ट अटैक होता है। लेकिन अब आप तो ब्रह्म मुहूर्त में जग चुके हैं। सोने के समय जब आपकी शारीरिक शारीरिक क्रियाएं नीची होती हैं तो ज़्यादा नुकसान हो सकता है। लेकिन अब आज तो देर तक सोना है। हमने उस प्रतीक को, अपने उस धर्म के उस विधा को छोड़ दिया। इसके कारण हृदयघात की समस्या के बारे में कुछ कहना बेकार है। हमारे यहाँ जनेऊ बांधते थे, जो वेगस वेगस ही एक ऐसी नर्व है जो शरीर के ज़्यादातर अंगों से जुड़ी हुई है और नीचे तक जाती है। इसीलिए वेगस पर गलत प्रभाव ना पड़े। आपने देखा होगा नदी में लोग सिर के बल कूदते हैं, पैर के बल नहीं कूदते हैं। यहीं तक बात नहीं खत्म है, उस वेगस नर्व को कसने के लिए ही जनेऊ बांधा जाता है, क्योंकि ज़्यादातर मॉर्निंग समय में पैरालिसिस का अटैक हो जाता है। और जब जनेऊ आप बांधते हैं तो वो वेगस नस टाइट रहती है। आपको यह सोचना होगा कि उस प्रतीक के कारण ही तो, जिसे आप नहीं जानते हैं, तो जनेऊ एक पोंगा पंडित है। हाँ, उस जनेऊ का विस्तार सब तक होना चाहिए, अगर नहीं है तो ये गलत है, उसे केवल एक व्यक्ति विशेष से जोड़ना गलत है। ऐसे ही नवरात्र, नवरात्र में जो नौ दिन हैं उसको आप अपने उस नौ जन्म और मृत्यु के बीच के उन चक्रों से जोड़कर देखिए। सात मुख्य चक्र हैं, कहीं कहीं आठ चक्र भी लिखे जाते हैं। उन सात चक्रों से होकर जीवन गुजरता है और इन सात चक्रों को आप अपने शरीर में मूलाधार चक्र से लेकर सहस्त्रार चक्र तक पहुंच सकें, इसका नाम नवरात्र है। उसको जगाने का प्रयास करिए। आप सिर्फ और सिर्फ भोजन में कमी किया गया था, ना कि उस दिन भोजन खाने का आयोजन था जो अब हो रहा है। कहीं नहीं लिखा बहुत कर्मकांड करिए, चुनरी चढ़ाइए और ये माला चढ़ाइए। ध्यान जरूरी है। जितना आप ध्यान करते जाएंगे एकाग्रता बढ़ती जाएगी। जितनी एकाग्रता बढ़ेगी उतनी ऊर्जा का संचयन होगा। जितना ऊर्जा का संचयन होगा उतनी दूर तक आपकी दृष्टि, आपकी बुद्धि जा सकती है। और जितना दूर तक आप इस ऊर्जा के संचयन से देखने में सक्षम हो जाएंगे, वही आपको एक पूर्ण मानव बनाती है। इसलिए नवरात्र एक पूर्णता की ओर ले जाने वाला प्राविधान है, प्रक्रिया है, जिसे हमें समझना होगा। और जिस दिन हम इसको समझ गए, ऊर्जा के इस सिद्धांत को समझ गए, निश्चित रूप से पूरी दुनिया यह समझ पाएगी कि हिंदू धर्म ही विज्ञान का वह सांकेतिक निचोड़ है जिसको हम समझ नहीं पाए। और आपसे आश्चर्य होगा आपको कि इस संकेत को चाहे जेम्स ने समझा हो, चाहे मैक्स मूलर ने समझा हो, चाहे बर्नार्ड बुसांके ने समझा हो, जितने अंग्रेज आए उन्होंने समझा जरूर। आपको मालूम है कि 1885 में विल्फिंक्स ने गीता को ट्रांसलेट किया और उस ट्रांसलेशन के कारण ही वह विश्व प्रसिद्ध हो गई किताब, क्योंकि उसको पढ़ने के बाद लोगों को लगा नैनम छिंदंती शास्त्राणि नैनम दहति पावका न चैनम क्लादयन्ति आपो न शोष्यति मारुता। ऊर्जा का इतना सुंदर सिद्धांत कहाँ है जिसे आप केवल धर्म से जोड़ के।
ऊर्जा ऊर्जा को ना कोई मार सकता, ना काट सकता, ना बहा सकता, ना गला सकता है। ऊर्जा का पूरा स्रोत है गीता, और उस ऊर्जा को जब अंग्रेजों ने समझा तो वो वैज्ञानिक हो गए। आप देखिए 300 साल पहले इतने अधिक वैज्ञानिक वहाँ नहीं थे जितने बाद में हुए। भारत पे आक्रमण के बाद विश्व के लेवल पर जितनी वैज्ञानिकता बढ़ी उतनी कभी नहीं बढ़ी, क्योंकि वो हमारे देश के कोड को, संकेतों को समझने में सक्षम हुए, और हम उसको परंपरा, ढोंग, कर्मकांड से जोड़कर और एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप करके उससे दूर होते गए। जिस दिन अब हम इसको समझ जाएंगे उस दिन हम समझ पाएंगे कि महिला को बिंदी इसलिए नहीं लगाते हैं, पुरुष इसलिए टीका नहीं लगाते कि हम पोंगा पंडित हैं, बल्कि यहाँ जो नेजियान है, जो आँख की ये जड़ है नाक और माथे की, इसे नेजियान कहते हैं, यहाँ से, और ये जो सबसे उच्च भाग है यहाँ से आप अगर इसको नाप लें और इसके एक तिहाई यहाँ से जितनी दूरी आए, मान लीजिए 9 सेंटीमीटर आया, तो 9 सेंटीमीटर में नेजियान से आप जब यहाँ से नापेंगे तो 3 सेंटीमीटर पर आपका मेटोपियन पॉइंट है, वह गुप्त आँख जिसके बारे में कहा जाता है कि भगवान शंकर को काली जी ने दिया था। ये तीसरी आंख सभी के पास होती है, इसीलिए जब आप लेटे हो कोई यहाँ पे आपकी उंगली घुमाए तो आपको समझ में आता है। इस आंख की ऊर्जा को संरक्षित करने का नाम टीका लगाना है, बिंदी लगाना है। कोई पोंगा पंडितपन नहीं है, सब विज्ञान है। हमारे धर्म मनीषी सब कुछ समझते थे, जो यज्ञ करते थे वह उनके प्रयोगशालाओं के एक्सपेरिमेंट्स थे। एक बार आप किसी वैज्ञानिक से पूछिएगा कि ये मेटोपियन पॉइंट यहाँ होता है कि नहीं होता है, और तब आप जान पाएंगे। जब आप पैदा होते हैं तो ये खुला होता है, फिर धीरे धीरे बंद हो जाता है, और इसी को संरक्षित करने का नाम है। इसीलिए जब आप नहाते हैं तो नहाने के बाद ऊर्जा संघनित होकर ऊपर उठती है जब, तो यहाँ पे टीका लगाते इसीलिए हैं, आपने देखा यहाँ, ताकि उस ऊर्जा का केंद्र इतना संघनित हो जाए कि फिर आप जो भी कार्य करें वह पूर्णता को प्राप्त हो। तो धर्म में जब आप शंख को केवल पोंगा पंडित पन्ना समझ के उसे फेफड़े के ताकत देने वाले, ऑक्सीजन पहुंचाने वाले, ऑक्सीजन क्यों पहुंच रही है? क्योंकि फेफड़े में बोरे जैसी संरचना है जिसे एल्वियोली कहते हैं, और वहाँ पर जब ऑक्सीजन मिलती है और ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनता है तो शरीर में संचार होता है। इसलिए शंख बजाने का था। हमने संकेतों के माध्यम से इसीलिए उसे जोड़ दिया, तब कोई तर्क वितर्क नहीं रहेगा, हर आदमी करेगा। लेकिन तर्क ने जहां हमको उन संकेतों से दूर किया, वहां हमें ज़्यादा अस्वस्थ किया, हमें एक पशु जगत का सिर्फ प्राणी बना दिया। इसलिए अपने धर्म को पहचानिए और शारदीय नवरात्र पर माँ दुर्गा को महसूस करने के लिए अपने अंदर की ऊर्जा को जागृत करिए। यही इस वीडियो का सार है। इसे दूर तक ले जाइए ताकि लोग समझ सकें कि हिंदू धर्म विज्ञान ही है। सिर्फ यूरोपीय भाषा में जिसे विज्ञान कहा गया, भारतीय भाषा में हम उसे धर्म कहते रहे। अखिल भारतीय अधिकार संगठन के इस प्रयास को दूर तक ले जाइए ताकि हम अपनी परंपरा को, अपने मूल धर्म को दुनिया के सामने इस अर्थ में रखने में सक्षम हो सकें कि हम विज्ञान जानते थे, जानते हैं और इस विज्ञान के साथ ही मानवता का ज्योतिपुंज हम जलाकर वसुधैव कुटुंबकम की स्थापना करेंगे। आप सभी को जय माता दी।